हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 40 साइज़ का Back Neck Design मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मैंने यहाँ पर टोटल लंबाई रखी है 15 इंच, 14 इंच लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। डीप नेक के अकॉर्डिंग शोल्डर और आर्म होल हमें 6 इंच लेने हैं, तो शोल्डर अगर आप चाहें तो 5.5 इंच भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए शोल्डर 6 इंच, आर्म होल 6 इंच और चेस्ट का चौथा भाग रखा है 10 इंच। 1.5 इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो 2 इंच का भी ले सकते हैं। चेस्ट की लाइन ड्रॉ करेंगे और नीचे कमर का मेजरमेंट लेना है। कमर 32 इंच, उसका चौथा भाग लिया है मैंने 8 इंच। 1.5 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और 1 इंच एक्स्ट्रा और रखेंगे बैक पार्ट में प्लेट्स के लिए। 1.25 इंच पे आर्म होल का शेप इस तरीके से बना लेना है। तो देखिए, ये जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ ये बैक ओपन पर बनाया है। अगर आप इसमें आधा इंच हाई हुक की पट्टी का एक्स्ट्रा लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, नहीं तो देखिए यहाँ पर जो साइड में हम 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हैं कमर की प्लेट्स के लिए, ये उसी में एडजस्ट हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा नहीं लिया है, अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। नीचे से थोड़ा सा आधा इंच आपको ऊपर की तरफ शेप लेते हुए इसे कट करना है। 3 इंच पे मैंने गले की चौड़ाई का मार्किंग किया है और गले की लंबाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं और आप इसे कितना भी ब्रॉड करके बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से मैंने गले की चौड़ाई यहाँ पर मार्किंग की है नीचे से 3.5 इंच और ऊपर से रखी है 3 इंच। तो मैं यहाँ पर वी शेप बना रही हूँ, आप राउंड शेप या मटका गला कोई सा भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं। आप चाहें तो स्क्वायर नेक भी बना सकते हैं। तो देखिए, ये रहा सिंपल एग्जैक्ट वी नेक और अगर आपको इसे थोड़ा सा फैला हुआ रखना है तो आप इस तरीके से यहाँ पर इसे शेप दे सकते हैं। तो मैं इसे ब्रॉड कर कर बनाऊंगी, इसलिए मैंने इस तरीके का शेप यहाँ पर दिया है। ये देखिए, इस तरीके से मैंने नेक को यहाँ पर कट कर लिया है। तो यहाँ पर हमने जो 1 इंच साइड में कमर में लिया हुआ है एक्स्ट्रा, वो हाई हुक की पट्टी में कवर हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, मैंने इसे मेन फैब्रिक पर रखकर भी कटिंग कर लिया है और अगर आप इसे सिलाई लगाकर पलटा के बनाना चाहें तो उस तरीके से भी बना सकते हैं, या फिर देखिए आप इस तरीके से पेपर पेस्टिंग लगाकर भी इसे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है पेपर पेस्टिंग पे और इसे हमें बाहर की तरफ से 1 इंच बढ़ाते हुए कट कर लेना है। इस तरफ से भी कट कर लेंगे। अब देखिए, मैं इसे सिलाई लगाकर अटैच कर रही हूँ। इसके लिए मैंने दोनों पार्ट अलग-अलग कर लिए हैं क्योंकि बैक ओपन पर हैं। अगर आप बैक ओपन नहीं बनाना चाह रहे हैं तो सिंपल आप इस तरीके से भी बना सकते हैं बिना कट करें। तो कटिंग मेरी यहाँ पर पूरी हो गई है। अब हमें करना है इसका स्टिचिंग। तो इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को कपड़े के साथ अटैच कर लेना है। आप चाहें तो प्रेस भी लगा सकते हैं इसके ऊपर। तो मैंने यहाँ पर देखिए सिलाई लगा दी है।
दोनों तरफ के पेपर पेस्टिंग पे आपको इसी तरीके से सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेना है। एक्स्ट्रा जो पेपर, पेपर पेस्टिंग बाहर की तरफ आ रहा है इसे आपको कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने मेन फैब्रिक पर भी इसे कट कर लिया है। दोनों पार्ट को बीच में से कट करके अलग-अलग कर लेना है। अब देखिए हमें यहाँ पर मेन फैब्रिक को नीचे की तरफ सीधा करके रखना है और ऊपर से अस्तर के कपड़े को रखेंगे। पेस्टिंग वाला भाग ऊपर की तरफ रखना है और इस पर सिलाई लगा लेनी है। एक पैर का मार्जिन लेते हुए इस तरीके से फिनिशिंग के साथ हमें नेक को बनाना है। ये देखिए गले पर अच्छे तरीके से सिलाई लगाएंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। छोटे-छोटे कट पूरे गले पर लगा लेने हैं इस तरह से। अब एक सिलाई अस्तर वाले कपड़े को हमें पलट करके इस तरफ लगा लेनी है। ये देखिए ये मैंने अस्तर वाले पार्ट पर लगाई है और इसके बाद अब हमें अंदर की तरफ इसे फोल्ड कर लेना है। तो ऊपर से फिनिशिंग के साथ यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे इस तरह से। इसके बाद देखिए हमें बाहर की तरफ सिलाई लगानी है। कपड़े को हाथ से अच्छे से फिनिशिंग करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके निकाल देना है। तो बाहर की तरफ देखिए जितना भी फैब्रिक आ रहा है इसे मैंने कट करके निकाल दिया है और जो नेक है वो बहुत ही अच्छी तरीके से बन गया है। अब इसके बाद आपको कमर में प्लेट्स लगा लेनी है। तो कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करते हुए चार इंच की लंबाई में आपको प्लेट्स लगानी है। तो देखिए एक तरफ का पार्ट मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपको दूसरी तरफ का पार्ट भी तैयार कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर दोनों पार्ट तैयार कर लिए हैं। इसे एक के ऊपर एक रखकर आपको चेक कर लेना है कि कहीं से कोई पार्ट बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। इसके बाद मैं लगा रही हूँ इसमें हाई और हुक की पट्टी। तो ये मैं हाई की पट्टी तैयार कर रही हूँ और ये आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ इसे अटैच कर सकते हैं। पट्टी को आपको नीचे की तरफ रखना है और यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, एक तरफ से पट्टी को फोल्ड कर लेना है और इसके बाद आपको इसे पलट लेना है नीचे की तरफ। ध्यान रखिएगा ऊपर की तरफ नहीं पलटना है। और ऊपर जैसा गले का शेप बना हुआ है, शेप के अकॉर्डिंग आपको सिलाई लगानी है।
इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद इसके ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई आपको यहाँ पर लगा लेनी है। ये देखिए, तो यहाँ पर जो हाई की पट्टी तैयार हुई है वो गले के शेप के हिसाब से ही हुई है, तो ये पट्टी बाहर की तरफ नहीं दिखेगी। ये देखिए इस तरह से। तो सिलाई को आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ गले का शेप देते हुए लगाना है। एक तरफ मैंने हाई की पट्टी अटैच कर ली है, अब हमें दूसरी तरफ हुक की पट्टी लगानी है। तो ऐसे ही आपको हुक की पट्टी को भी लगाना है। यहाँ पर देखिए पहले पट्टी को अटैच करना है, फिर एक सिलाई इस तरीके से लगानी है, फिर इसे थोड़ा सा तिरछा कट करते हुए आपको इसे फोल्ड करके अंदर की तरफ कर लेना है। ये देखिए, तो हाई और हुक की पट्टी फिनिशिंग के साथ तैयार हो गई है, ये बाहर की तरफ नहीं दिखेगी। देखिए नीचे की तरफ हमें कमर पट्टी लगा लेनी है। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए पट्टी को इस तरह से अटैच करना है। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और अब पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। अब देखिए इसके ऊपर शोल्डर पे मैं एक लेस का डिज़ाइन अटैच करूँगी, तो उसके लिए हमें मेज़रमेंट लेना है। तो यहाँ पर देखिए गले को थोड़ा फैलाते हुए रखना है आपको, क्योंकि पहनने के बाद हमारा नेक फैल जाता है, उस हिसाब से आप मार्किंग कीजिएगा। और इसके बाद देखिए हमें एक पट्टी कट कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं इसकी जो चौड़ाई रख रही हूँ वो दो इंच की है और विड्थ में मैं रख रही हूँ इसे दस इंच। टेन इंच की लेंथ में विड्थ में इसे कट कर लेना है आपको। ये देखिए आप इसे इस तरह से रख कर के भी चेक कर सकते हैं और इसे डबल फोल्ड करते हुए सीधी सिलाई लगा लेनी है। पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लें या फिर सिलाई लगा करके पलट लेना है आपको। तो जिस भी कलर का आप लेस यूज़ कर रहे हैं पट्टी आपको उसी कलर की लेनी है ताकि ये दिखे ना। तो इससे आपकी पट्टी जो लेस है उसमें एक सपोर्ट आ जाएगा और पहनने के बाद इसका लुक अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर आप अपनी पसंद से कोई भी झालर वाली लेस ले सकते हैं। तो जो लटकन वाली लेस होती है उसका लुक बहुत ही अच्छा लगता है। मैंने यहाँ पर ये वाली लेस ली है और एक्स्ट्रा लेस को कट कर दिया है पट्टी के ऊपर अटैच करने के बाद। अब देखिए आपको मार्किंग करनी है जहाँ से आपको इसे अटैच करना है। तो मैंने दोनों तरफ दो दो इंच की मार्किंग की है, दो से ढाई या डेढ़ इंच की गैप में भी आप मार्किंग कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर इसे पक्का कर लेना है। पट्टी को आपको यहाँ पर रखना है और अच्छे तरीके से इसे पक्का कर लेना है। अब देखिए दूसरी तरफ क्या रहेगा, हमें यहाँ पर हुक और हाई बनानी है, जैसे कि हम अपने ब्लाउज़ में आगे की तरफ बनाते हैं उसी तरीके से। पहले तो आपको यहाँ पर मार्किंग कर लेनी है और शोल्डर के नीचे अटैच होगा हुक। तो आपको एक हुक लेना है और सुई धागे से यहाँ पर हुक को टक कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपको हुक रखना है और इसे सुई धागे से अटैच कर देना है।
देखिए मैंने यहाँ पर हुक को अटैच कर दिया है और इसके बाद अब हमें क्या करना है, ये जो लेस है इसके ऊपर आपको हाई बनानी है। हाई जैसे हम ब्लाउज़ में बनाते हैं उसी तरीके से हाई बनानी है। ये देखिए, तो देखिए मैंने यहाँ पर दो हाई बना ली है और ये जो हुक है हाई के अंदर आपको इस तरह से अटैच कर लेना है। तीन से चार हाई आप बना सकते हैं जो कि पहनने के बाद आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं और ये आप खुद से ही पहन सकते हैं। तो देखिए इसी के साथ मेरा ये Back Neck Design बन करके तैयार हो गया है। आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।